Hey guys, welcome back to the Stock Sensei channel. In today's video, we are going to discuss about how to select swing stocks. So let's get straight to the topic.
So आज हम लोग बात करने वाले हैं how to be more selective in swing trading. Swing trading करने के लिए हम लोग क्या-क्या चीज़ें और बेहतर इम्प्रोवाइज़ कर सकते हैं अपने टेक्निक को, ठीक है, उसके बारे में बात करूँ। जिसको जिसको नॉलेज नहीं है कि स्टॉक कैसे पिक किया जाता है for the swing trading purpose, from the basic I will start. Okay, सबसे पहला प्रोसीजर होता है you have to select the up trend structure. Up trend हमेशा याद रखना, अगर आपका स्टॉक अप ट्रेंड में नहीं है, don't look for a buy, चाहे उसमें कुछ भी हो जाए, चाहे कुछ भी हो जाए मत बाय करना अगर जब तक स्टॉक अप ट्रेंड में नहीं है तब तक। अगर अप ट्रेंड में है तभी। अब आता है अप ट्रेंड क्या होता है। अप ट्रेंड मतलब हायर और हायर लोस, इसे कहते हैं स्ट्रक्चर। किसी को नहीं आइडिया है हायर और हाई लोस क्या होता है, click on the I button, you will get it, और वहाँ से रट लो, बेसिकली रट लो उसे किस तरीके से होता है, अंडरस्टैंड दिस थिंग, ठीक है, उसको समझो कि किस तरीके से मैंने बताया है ईच एंड एवरीथिंग। नहीं होता है तो रट लो, बीइंग वेरी ऑनेस्ट रट लो भाई, मगर उसको भूलना मत, उसको फॉलो करो अगर जिसको समझ में नहीं आ रहा है वो सब चीज़ें। सबसे पहला चीज़ अप ट्रेंड में होना चाहिए। दूसरी चीज़, अप ट्रेंड में होने के बाद we need to mark the demand and supply area. तीसरी चीज़ आती है वॉल्यूम्स। चौथी चीज़ आती है RSI, relative strength of your chosen stock. Basically ये साइकोलॉजिकल पार्ट है जो मैं यूज़ करता हूँ जनरली, बहुत रेयरली कोई बताता है इसके बारे में कि स्ट्रॉन्ग स्टॉक कैसे पिक किया जाता है, बहुत रेयरली कोई बताता है। चार चीज़, पांचवी चीज़ होती है execution part, which is the most difficult part in the trading. <clears throat> तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, अब ट्रेंडिंग स्ट्रक्चर्स को पकड़ना है हमेशा। जैसे यहाँ पर देखो एमटार टेक्नोलॉजी है, क्या वो अप ट्रेंडिंग में हायर और हाई लोज, हायर और हाई लोज? नहीं, ये क्या है, ये डाउन ट्रेंडिंग में lower lows, lower highs, lower lows, lower highs. Avoid, चाहे कोई भी स्टॉक हो डाउन ट्रेंडिंग में है, चाहे उसका सीईओ बदल गया है, चाहे वो कंपनी बहुत अच्छा रिजल्ट लाया है, चाहे वो दुनिया भर का डिविडेंड दे रहा है, आज तक जिंदगी भर में किसी को इतना डिविडेंड नहीं दिया है, चाहे फॉर द फक से कुछ भी बोल रहा है वो इंसान, चाहे वो कंपनी कुछ भी बता रहा है, मत बाय करना, कभी बाय मत करना डाउन ट्रेंडिंग स्टॉक को, कभी भी नहीं। हमेशा अप ट्रेंडिंग को ही लेना है, ठीक है। You have to be smart enough to make in the stock market. बेवकूफ़ रिटेलर मत बनो जो डाउन ट्रेंड वाले स्टॉक पकड़ते हैं, अप ट्रेंड को पकड़ना है। तो क्या हम लोग एमटार लेंगे? कभी नहीं लेंगे एट एनी कॉस्ट। हम लोग एग्जाम्पल के तौर पे देखते हैं ऐसा स्टॉक जो अप ट्रेंडिंग पे हो, राइट। जैसे take an example Sun Pharma, बहुत दिनों से अप ट्रेंडिंग में शायद, एग्जाम्पल ही हो, ठीक है।
क्या है ये? अप ट्रेंडिंग में higher high lows, higher high lows के स्ट्रक्चर्स पे, राइट। ये सब स्टॉक में ताकत है, वो सब स्टॉक में ताकत नहीं है। आज मैं शायद थर्सडे को रिकॉर्ड कर रहा हूँ ये वीडियो, और nifty 50 गिरा है अराउंड 1% एंड सी ये आज भी बढ़ा है 1.75% ऊपर की तरफ, विच इंडिकेट स्ट्रेंथ। ये सब स्टॉक में स्ट्रेंथ होता है, जो अप ट्रेंडिंग वाले स्टॉक होते हैं वो सब पकड़ो, डाउन ट्रेंडिंग को भूल जाओ, डाउन ट्रेंडिंग के एवरेज मत करो, कुछ मत करो जो डाउन ट्रेंडिंग है, ठीक है। पहला चीज़ क्लियर हो गया। सपोज मेरे को सन फार्मा अप ट्रेंडिंग में आ गया मेरा, ठीक है। M S Excel sheet prepare करो या फिर लिखो अपने जर्नल में जो स्टॉक तुम चूज किए हो। पहला क्राइटेरिया क्या फुलफिल हुआ? अप ट्रेंडिंग। अब दूसरा आता है डिमांड एंड सप्लाई मार्क करना, ठीक है। डिमांड एंड सप्लाई क्या होता है? ऐसा एरिया जहां से स्टॉक पुश कर रहा है ऊपर की तरफ, उसे हम लोग डिमांड कहते हैं। ऐसा एरिया, एक्सक्यूज मी, ऐसा एरिया जो स्टॉक नीचे की तरफ पुश कर रहा है उसे हम लोग कहते हैं सप्लाई। बेसिक चीज। तो हमारे लिए सप्लाई क्या हो गया? This is our supply area and this is our demand area. बस हो गया, ठीक है। अब हम आता है, हमारा आता है वॉल्यूम। अब वॉल्यूम क्या करना है ना, प्राइस और वॉल्यूम को साथ में रिएक्ट करना चाहिए। प्राइस अगर ऊपर जा रहा है तो वॉल्यूम को भी ऊपर होना चाहिए, अगर प्राइस नीचे आ रहा है तो वॉल्यूम भी नीचे हो रहा है, क्योंकि हम लोग बाइंग स्टेट में, हम लोग सेलिंग स्टेट में नहीं है, तो हम लोग बाइंग स्टेट में यही सब ढूंढेंगे। दैट इज बाय करते समय प्राइस ऊपर है तो वॉल्यूम भी ऊपर होना चाहिए, प्राइस अगर नीचे फॉल हो रहा है तो वॉल्यूम जितना लो हो जाए उतना बेटर होगा, विच इंडिकेट्स सेलिंग प्रेशर कम है, इसलिए हमारे लिए बेनिफिशियल है क्योंकि हम लोग बाय ही कर रहे हैं। यहाँ पे देखो वॉल्यूम काफ़ी हाई ऊपर पुश किया, जितने भी पुशिंग एरियाज है वॉल्यूम हमेशा हाई था, और जितने भी डाउन डाउनफॉल है हमेशा वॉल्यूम लो है, विच इंडिकेट्स सेलिंग प्रेशर नहीं है, बाइंग पे बहुत स्ट्रेंथ है। दूसरी चीज़ हो गई, सॉरी तीसरी चीज़। चौथी चीज़ आती है R S I. R S I मतलब कंपेयर करो चोजन स्टॉक को फ्रॉम द nifty 50, ठीक है। लेट मी चेक, nifty 50 को कंपेयर कर लो, कुछ नहीं करना है। nifty 50 क्या कर रहा है उसको देखो, और जो तुम्हारा चोजन स्टॉक है, जो तुमने सेलेक्ट किया है वो स्टॉक, वो क्या कर रहा है उसको गौर करना है, नथिंग एल्स, ठीक है। तो ऊपर वाला nifty 50 है, नीचे वाला हमारा सन फार्मा है। So if you will see तो लास्ट जो था वो अभी क्या किया है, वो अभी डाउनफॉल आया, एक लास्ट कैंडल, ठीक है, अराउंड 1% का आई गेस फॉल हुआ है। But on the other hand Sun Pharma आज भी राइज किया 1.75%, मतलब बाइंग किस ये सब स्टॉक्स में हो रहा है, दैट फार्मा स्टॉक्स में हो रहा है, दैट इज सन फार्मा में, nifty 50 वाले स्टॉक्स में नहीं हो रहा है। ये स्ट्रेंथ दिखा रहा है, कोई ना कोई इंटरेस्टेड है तभी वो आज ग्रीन कैंडल बन रहा है। अगर कोई इंटरेस्टेड नहीं है, कोई सेलिंग पे इंटरेस्टेड है, इसलिए वो रेड कैंडल बन रहा है। यहाँ पर कोई कौन है? बिग प्लेयर, प्रमोटर्स जो मार्केट को रूल करते हैं, ठीक है। क्लियर हो गया। हम लोग क्या किए, स्ट्रेंथ देखें कि स्टॉक का स्ट्रेंथ किसमें ज़्यादा है, दैट इज सन फार्मा में ज़्यादा है in comparison to nifty 50, और अपने को यही करना है कंपैरिजन।
क्लियर? ये हो गया। अब आती है buying, that is execution part. Buying किस तरीके से कर सकते हो? बाइंग के लिए बहुत सिंपल है। डिमांड और सप्लाई जो आपने मार्क किया है, दैट इज ये डिमांड है, सॉरी सप्लाई है, और ये डिमांड है हमारा। This whole area is our demand area. दो strategy आप लोग यूज कर सकते हो, ठीक है। पहला चीज, सप्लाई के ऊपर टूटने के बाद रिटेस्ट करे या फिर हायर लोज बने, गो फॉर अ बाय, और else near to the demand area buy करो, put your stop loss below the demand area, somewhere here, somewhere here, like that, and go for the trade. अब आता है हमारा एग्जीक्यूशन पार्ट। एग्जीक्यूशन पार्ट हम लोग दो तरीकों से करेंगे, ठीक है। जो आपको प्रेफरेबल लगे, जो आप लोग के लिए कंफर्टेबल लगे, go for it. Take an example, मैंने सप्लाई एरिया मार्क कर लिया एंड मैंने डिमांड एरिया मार्क कर लिया। What you can do that, अगर आपका स्टॉक सप्लाई ब्रेक करके रिटेस्ट करता है या फिर हायर लोज बनता है, go for the trade, और else near to the demand area buy करो, put your stop loss below the demand area and go for it. हम ऐसा नहीं बता रहे होली ग्रेल रूल है कि आप हमेशा इस पे सक्सेस ही कमाओगे, ऐसा कुछ नहीं है। बट हाँ, प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है ये दो टेक्निक का जो आप लोग यूज़ करोगे, कि जब जितने भी strategy मैंने बताया है किस तरीके से स्ट्रॉन्ग स्टॉक पिक किया जाता है, स्विंग, स्विंग strategy किस तरीके से लगाया जाता है। ऐसा नहीं कि यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस हिट नहीं हो सकता है, एकदम हो सकता है, बट प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है आपका विनिंग का, और हम लोग को वहीं पे फोकस करना है, विनिंग साइड ज़्यादा प्रोबेबिलिटी होना चाहिए, राइट। Thank you guys.